खरे कृष्णा हारे बहोल खान बांगला बोलें ठीक अचे ऑट अ पुँकर मुझे रगड़ो हरे कृष्णा हाँ हींदी में थोड़ा बूँगा लेकिन बंगाली ज्यादा लोक है इसलिए हिंदी में बंगला में Hare Krishna, Oma ज्ञानत मिराम धस्य, ज्ञाना अंजन सलागया, चक्सूर उन्मिलितम जेन, तस्मै स्री गुरवे नमा, बले दिब्वत ब्रंदारन्य कल्प दुर्माध, स्री मत रतना गार सिंगास नस्तव, स्री स्री राधा स्री लगविंद देव, प्रेष्टा लिभे सेव्वमानस्मरामी, स्री क्रिष्ण चैतन्न प्रभु नित्यानन्द, स्री अध्वाइत गदाधर स्री वासादी, गौरु भक्त ब्रंदा, स्वाहत वुले बलुएन, बला हरे क्रिष्णा, हरे क्रिष्णा, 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 हरे Hare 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 आमीं बांगला भेल हिंदी आधा भुलो है ठीक हाचिए प्रत्मे तामीं बांगलाइ भोलो आमारा गुरुबैश्च नवा दर आनुगते श्रीद्ध हम भ्रिंदामन परिक्मा करते करते एक होना जे मंदिरी उपस्थित होई जी एई मंदिरे नाम होल स्री गोविंद देव एई जने एई जै गोविंद देवर जै प्राकट समंधे जखन स्री माता उत्तरा तिनी बज्रनाव के गोविंद रेखो सुंदर सुंदर तिनी कथा सुनातेन गोविंद किर्यकाम त्रिभंग ललित रुपे किरिष्ण की गरम दाडातेन आर जखन तिनी बंसी ध्वनी करतेन वही बंसी ध्वनी सुनेतो जमना उल्ट बैता आरम करतो ब्रिखतेके मधु जरता आरम करतो गोरुरा घास खाया भुलिजेतो बाचुरा दूद खाया भुलिजेतो आर तार बंसी ध्वनीर की कथो सुन्दर चिलो आर तिनी ब्रजव गोपी दरे बाड़ते बाड़ते गे तिनी नोनी चोरी करते आर कृष्ण तिनी वही गिरिराज गोवर्धने तिनी साथ साब बरसते आर साथ क्रोष गिरिराज तिनी बाम अंगल तिनी साथ दिन धर सै गिरिराज गोवर्धने तिनी धार्नगर चिलेन बला स्री गिरिराज महराज एकी एई जने जखान तिनी गोविंदेर खुँँ सुन्दर सुन्दर तिनी कथा सुनाते ऐखन वही कथा सुनेना बजर न अवो एक दिन निज दादी मार का घाछ भोलो भला दादी मातुमितो, अनेक सुंदर शुन्दर सै गोभींदर एक कथा सुनाओ किन्तु ओई कृष्ण कथा सुन्ते सुन्ते एकन आमार हिरदय मध्यin जई गोबिन्दे के देखते इछा करण चे ओई गोबिन्द चिरकुला इटी देखात वार वे आमा की थीक आचे तमा कि आमि गोबिन्देे के देखा ची तिनी तकन समस्त मिस्टिर दरके देखे छेन देखे, ऐँ DOVंदे के तिनी देखे छेन तिनी किरीक हम भावए तरिभंग ललीता रूप उनार किकर तिनी बांसी बाजा थेन सुंदर तिनी कृष्णर रूप बर्ना करे बल चेन एर्यकमे एकटी गोविंद देवर्त मी एकटी मूर्ति बानाव। इखन जत्तो कुलाकार चिलो समस्त विध्या के लागे दिये एकटी सुन्दर मूर्ति बानिया चे। बले, देखों, एही मूर्तिटा गोविंदर में होय चे किना? बले हो ये चे किन्तु उनार ओई पायेटा जर्यक में चलोँ ना चरनटी ये चरनटेर मत हो ये चे तोखन ओर नाम रेखे दिलो मदन महना नाम रेखे चे बले आरेक्टी मुर्थीवाना चुखन तिनी आरेक्टी मुर्थीवानिये चुखन अरेक्टी मुर्थीवानिये चुखन अरेक्टा मुर्थीवानिये चुखन अरेक्टा मुर्थीवानिये चुखन अरेक्टा मुर्थीवानिये चुखन अरेक्टा मुर्थीवानिये चुख जही कही के ताकवाइ का त कि अरेट मुरतिたओर्ट कायरे अगाइप। किन्तु ओर मुखर भिंदर मतर मुखेर मतर मुख Marvin मतर मटर मतर होईप। तक तक ऐन खाकुरिए नाम bandar गोविंद या कोविंद भ hypocrobया Peninsula कि ऐसे बुजवरी कोम भूलोग के देखि र मूख दिंगाउन, अतीं मूख देखिंता का नहीं को द बूछेन, मतको के यह बुज़ु देखिं, ना पा आके न छाथिंन, होज़ा आप देखिं र मूख talking को देखिंए एक लोक्ता मूख sotto यहार भिशेसमहत्वा ऑ Init जहने बांगालिया बोले न कारणाम बारबार निए गोविंधर नाम निएetu कृष्ण हो्ले की नाम निए बले गोविंधर सेवा गोविंधर नाम बोले आम गल गल परिघ उत्त्ताओंप्रभु कई अ अधर उत्ताओंप्रपु सिधुके chocolates मात्रे मदे पूते दिये चे, कुथा ही ओई बंसी बटर निचे पूते दिये चे, कुथा ही फूले मदे ढेके दिये पाली गे चे, किनो बुसलमानों गुलों पहत भेंगे दीतो ठाकुरेर सब एजने एक हाने जगन मदनमौन गोपिनात परगट होए गे चे एकनो रुपोगोस्वामी तिनी चिन्ता कर छेन एकनो गोबिन्दे देव घृचाया छे एकनो गोबिन्दे देव भाव जा चेना तिनी खुब दुखी होए केनना महाप्रवु एधर के चारी टी काजर जने एधरे पाठी चिलें वह दर मट पर एकटिक आज अयाँ हालो जे बिग्रह गुलो यो लुपतो वह गये छे वना मीड़ूत우를 करने दोभप सेज iPhone 9 किन्तु दूट भिग्रहसतों प्रकटटीत होए गेचे किन्त गोभिंदे देवा कुछाया है आमेरे खुज क्लाशी बाची हो वाले देखो तुम्ही अम्मुक जा घाएचा है अब बले घुमा तिला मंदिर यहीं मंदिर धी पिछुने बले एक अन्ता गोमा टिला अचे देखवे दूपुर होलेना एटा सुरवी गाभी एशे ओखाना दाडाई दाडाले परे ओर स्तान थेके नीजे थेके ओर स्तान थेके दूद ज़रते आरम करे देखेवे ओई खाने गोविंदे देवासेन, सत्य सत्य एखाने एसे देखे, एक दम दुपुरो हले, एटा कपिला गाभी एसे, गोमा टिला चले ओखाने दाडिये चे, वो स्तान तेके सोभाविक रूपे, से खान तेके स्तान तेके दूद जढता आरमो कर चे, आर एटा ग गोविंदे देव इखानते के बरिये चे, बले गोविंद भगवाने की, आमी ओने के बांगला बोली फिला, एकर हिंदी बलोवा, टिया चे, अभी एही से उनने, गोविंदे देव को, क्योंकि महाप्रभु छे गोस्वामी को आदे से दिये थे, चार काम इनको पर सौंप लुक्त तिर्थक उधार करना, लुक्त विग्रह को प्रकटित करना, भक्ति ग्रंथ रचना करना, राग मार्ग को प्रसार प्रचार करना, अभी बले दो विग्रह अललेडी प्रकटित हो गए हैं, बले कौन कौन प्रकटित हो गए, श्री मदन महन और गोपिनात प्रकटि इतने में कृष्ण स्वयम गोविंद देव स्वयम आ करके बाबा आप दुखी क्यों हो बले महाप्रव का आदे सपालन करने के लिए बिग्रह काम है पता ही नहीं बले जो अमको स्थावन पर जाओ उसका नाम गोमा तिला वहीं पर एक सुरवी गाभी आकर खड़ी होने पर उनकी स्तन से अपने उप दूद जर्णा सुरो हो जाता है वही पर गोविंद देव पर खोवान को उनने प्रकट किया बले श्री गोविंद भगवान की इसलिए कैते इसलिए स्री रुप गोलिज्वामी क्या यह बिग्रह स्री गोविंद्द देव है लेकिन ini स्री रूप भंगित्रय परीचिताम साची भिष्टे रिन्न दृष्टी कि भाइया साबधान किसी साबधान खबरदार कभी मतुरा में मत जाए ना अगर मतुरा में किसी तरह से चले गए ना लेकिन एक बात को याद रखो कभी भी ब्रिंदावन में कभी यह कैसी तरह घाट में आना नहीं कभी यह कैसी तरह घाट में आना नहीं बहुत भाइया हम तो अल्रेड यह पर खड़े हैं बहुत अगर भूल भटकते हुए यहां पहुंच गए ना एक बात याद रखो उसको पास में यही मंदिर है श्री गोविंदेव का मंदीर के उसको प्रतक भी विश्वास नहीं करनी चाहिए। बिश्वास और उनको जो मुह में जो मिठी मिठी वो जो बंसुरी बजाते हैं बले भाईया यह बंसुरी कभी कान में तुमारी नहीं पढ़नी चाहिए बले क्यों क्या बात है बले से रूप नए नहेरे केह नहीं घरे फिरे अगर एक बार अगर स्री गोविंद देव को दर उनका जो भंसी दोनी नहीं वो जादू है वो जादू है उनका जो मिठी मिठी हसी और मुसकार हाट बले भईया उनकी जो हसा घसा ओं फसा इसलिए उनकी हसी को अबकर में कभी बिश्वास मत करो वह कान न किया वहार किसने अगर देख लिया थे वघ्ति कभी घर में बपस नहीं आएगा इसलिए से रुप ए को स्वामी कहते हैं लेकिन वो किसको सांज किसको कर रहे हैं जो घर ग्रीश्टी नहीं चाहिए जिसको घर जिनको यह घर गृति चाहिए उन के लिए बोल रहे हैं लेकिन जो घर गृति नहीं चाहिए ना उनके लिए बोल रहे हैं भी आता जम को अहमारे थीविक्रम गश्वामी माराज की बोलते है जाने तो अमे ते नारायनी गश्वामी माराज बोले एक बार गविंदे द्रसन कर ले के बाड़ ते भीर जाया था भाले जब दावादो लोग बढ़े जाए ना जिगांस कर उन और आसार एगा रिटरं टिगेट कर आ प्रार्थना करनी चाहिए ठागुर जी सच्मुष से एक बार तुम दर्शन दे दो एक बार सच्मुष से तुम हमें दर्शन दे दो जिसको एक बार दर्शन पकरने पर फेर कभी हमें ये संसार जाने का जैसे कभी हमार इचाह नहीं हो बास्तव रूप में इनको दर्शन करने से संसार का जितने आनन्द है आप लोग जानते हो श्री एक धनुर धर था वो एक बेश्या को प्रती आज सकता था ये धनुर धर धनुर धर नाम ये रामानुजी आचारजी का सिश्य है ये इतिन्य एक बेश्या को प्रती आज सकती था वो जो चलता था ना जैसे वो बेश्या आ रही है उसको उपर में । फिछे पीछे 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 छलता था, उसको मुह के सिदीर। और उनका पत्नी ऑंत कि थींदू कि दर्शन करने के लिए। लेकिन। उनकी पत्नी तो रंगई दर्शन कर रहे थी। युछागार्म इस भीवी को मुह शिधे दिख रहा था। इतने में Ramanujya आचारज वले, तुम आयो थाकुर को दरसने करने के लिए ठाकुर को देखो, थाकुर में क्या पथर?" इसमें क्या है? ये तो पथर है — जगत में जोचीज सुन्दर इसमें देखते है ना? तुम रामानुजय आचारज वले एक बार मेरे बीबी को तरफ में देखोगे ना ये पत्थर को देखना भूल जाओगे तब रामानुजी आचार जी ने कहा अगर तुमको हम इसके भी कोई सुन्दर चीजी दिखा दे बले इसको छोड़ दूगा इसको मैं देखना छोड़ दूगा इतने में उनने श्री धनुर धन को सर पर उनने हाथ रखे और ठाकुर जी को प्रार्थना किया ठाकुर जी आप एक जलक इनको दर्सन करा दो ठाकुर जी का जब उनने एक जलक दर्सन किया एक बार उनने दर्सन किया तो भगवान को में क्या कुछ रखा है नहीं इसलिए गुष्वाम जी कहते हैं चिती जालपा बाक गागा ना समीरा पांचार चीता यह आधा मासरीरा कि शरीर किस चीज में टाटी पेसाब खोन पीक अंदर में बद्भू बद्भू और कुछ है नहीं अब देखना ब्यूट पारलार में जाओ बढ़ियागर सद्धाज करके गरिमी का समय पे पांच मिनिट गली घर ब्यूट पारलार से निकलो ना हर कन कन से बद्भू सबरे उ लेकिन वो उपर से नहीं के चमड़ा ढगा हुआ इसलिए इतना सुंदर लग रहा है इसलिए और कुछ है नहीं सरीर में इसलिए कि भगवान को सचमुष से ठाकुर को पास में प्रार्थना करनी चाहिए ठाकुर जी हमें सचमुष से एक जलग दरसन कराओ ये दुनिया की सारे रूप को देशे देखना भूल जाए इसलिए इनका नाम गो बिंद ये गो बिंद मतलब किया है बले गांग बिंद थी इती गो बिंद गो मतलब होता है इंद्रियां गो मतलब होता है पृतिवी गो मतलब होता है बेद गो मतलब होता है गोप गोपी बिंद थी मतलब यह सब को जो आनंद दने वाले है ना यह भगवान स्री गोविंद देव हैं बले स्री गोविंद भगवाने की इसलिए मैया स्री कुंती जब यह गोविंद सब्दों को ब्याख्या करती है कुंती कहते यह गोविंद का यह पराकाष्टा मिनिंग क्या है पले कृष्ण जद् सभी को गोविंद आनन्द देते हैं लेकिन ये गोविंद पुर्ण रूप में किसको आनन्द देते हैं बले गो मतलब इंद्रियां करते स्री राधारानी को जैसे आनन्द गोविंद देते हैं और किसी को इतने आनन्द नहीं देते हैं इसले संपुर्ण रुप में राधा रानिकोनने पुर्ण रुप में आनंद प्रदान करते हैं यह श्री गोविंद देव इसले जो गोविंद देव हैं हमारे विश्रसकर तीन ठाकुरु है गोविंद, गोपिनात, मदनमान करते जो तीन ठाकुर है, करते यही तीन ठाकुर हमारे गौडिय वैस्नव का यही प्राण है, बले यही तीन ठाकुर गौडिया रे करिया अचन आत्म साथ, इसलिए करते मदनमोहन, स्री सनातन गोस्वामी को तुरा प्रकटिता हुए, यह हमारी समंध का देवता है, लेकिन विड़ मिन जो अबहु है का देवता कोन हैह गुविन्द यह अचार जो कोन हैं रुपगोस्वामी एनको प्रकट कियां है इसली किसी रुपगोस्वामी जो कि इनकी आचार जो है इनुने गोभिंद यृपिनात जो मन्न मान ayak samandh एक अभिधया और एक प्रहेजन श्री रुपगवस्वामीनों ने तीन तत्तों को इतने सुंदर रूप में उन्हें अभिवेक्त किया है अद्भूत रूप में इसलिए समंध का देवटा जो मदन मोहन इसके लिए उन्हेने प्रhardy J 1 हमूचुम हमै एजय जगत में भहुत अभना लेकिन हमें कृश्ण भक्ति क्यों करनी चाहिए क्या ज़ूरत प्रिश्ण भक्ति करने का वह वह आग मित्वागवत्य ज़ुफवा 6 को पड़ो कृष्ण की जो परतत्त्त पर स्थापन किया दुसरे ग्रंथल लिखे जो عवीद है तत्त को पर में, जो ग्रंथल लिखे, उसका नाम क्या बोला देखी? अरब बोलो, सब चुपँ हो किसे. क्या बोले? उसका नाम क्या? बने, भगति, रसां, मृतसिंदो. इसलिए क्यों कि जो अभीद है मतलब सादन, जद्धे भी साधन बहुत है लेकिन क्रिष्ण खुद क्या कहते हैं क्या कहते हैं क्या कहते हैं स्लो क्या है ना साध है माम जोग ना साध है स्तपत्याग जथा भक्ति ममर जिता कहते हैं उद्धव मेरे को भक्ति को द्वना जैसे भक्त मेरे को बसिबूत कर सकते हैं और कोई नहीं इतना मेरे को कोई बशिबूत एकर सकते हैं इसलिए उनने भक्ति रवस्ठोवा नयती अघलेवा दरशनगर अगये इसलिए उनने रुपब स्वामी निंए जो ग्रॉन्त लिका भक्त रस का अंबुत लूप रूप पर जो भकति की, उनने श्रेस्टा अधित रूप में उनने दिखाया, इसलिए गुरुजी कहते थे, जद्यवी भकती को उपर में बहुत भक्ति का जो definition दिया है ना कभी हुआ नहीं कभी होगा नहीं कटे सारी स्लोकों को उन्हें ले करेके ऐसे एक स्लोकों को उन्हें अद्भूत रुप में दिया जो की सर्वस्रेश्ट भक्ति की definition है जिसमें हर चीज को बढ़िया रुप में बताया कोन सारी स्लोक हो है कटे अन्या भिलासिता सुन्यम ज्यान करमाध्य अना बृतम आनुकुलेन कृष्णानु सिलनम भक्ति उत्मा ये अद्भूत है इसको उपर में स्री भी सुना चकपठा कुरू एक एक सब्द को उन्हें बताये जो पहिला सब्द है अन्या भिलासिता सुन्यम करते भक्ति करने के लिए जत्तो प्रकार अभिलास आचे समको त्याग करता है एकाने बलची जदी त्याग करता है एकाने उदाहन दिये बुझा चेन बले द्रपदी आमरा तो साधारन लोक आमरा तो साधारन लोक कि ऐसे आक तशाने कि ऊपधा है पुछार रप्पधि wannक टापधि कर दो ना गले पीर्सनी आत्क ग्रमयण करवादा शाय फोटनी सी पर Christopher ताके दाका कोन दोसनी किन्तु कोखोन डाके यह रहेकम कोख़न ती डाके लुपनि देख मुखन दुर्पधिक यह रहें धक्या रहर चर्ण ए जकने दूसा लुखन ताके बीबस्त्र करार सब्सक्राइब जने साधी के ठैण धर्य तान चे तोखन बीपदी अबस्ताई तीनी हाँ, हे गोबिंद तुम्ही आमाग रख्या गरो किन्तु दोसो होला, जद्धी तुम्ही भाला अबस्ताई आचो, पुरा ज्यान आचे ठाकवरु आमाग चेले दे दाओ, ठाकवर आटाग हम इक ठाका के दे जाओ, ठाकवरु आमारे बाडी त वक्ति नौज ओड़ा करके भक्ति बोला जावे न необходимо अन्या विलासता हो उनिय activity आखेत अभी जो कता सवागर का अभी जन भल्लाburger गोष्वामि स्री कृष्ण तास कभी राजु गोष्वामि कहते हैं सिधात बलिया चीते ना कर अलस जाही नेकर अलस नहीं करनी चाहिए लेकिन है आप गयतों ज्ञान प्रयास अंदो पास्य म्यान की प्रयास छोड़ान चाहिए लेकिन जोती में जो लीन कर देना चाहते ये ज्ञान को लेकिन जो सास्तर ज्ञान गुरु तत्व, भैस्नव तत्व, कृष्न तत्व इसलिए भक्ति का दो बेटे वले एक ज्ञान है एक भायराग्य है ये बेटे दो होनी चाहिए ये ज्ञान कर्म को दवरा कर्म को छोड़ देनी कर्म करते हैं लेकिन यह क्रिश्ण कर्म जग्यार्थात कर्म अन्यत्र लोकयम कर्ममंधना अगर भगवान को छोड़ करें कर्म करते हो इस fazendo कर्म नहीं लिए जो कृष्ण सेवारूपी कर्म इसको त्याग नहीं देनी चाहिए। ज्ञान कर्मा दि अना बृतवल आनुकुलेन कृष्णानुसिलनम। भक्ति कैसे करनी चाहिए। कृष्ण को रोचमना प्रबृति होनी चाहिए। एसे काम करनी चाहिए को तरह कृष्ण प्रसन्न हो जाए। ऐसे काम करनी चाहिए। फेर यहां पर फेर प्रश्ण करते हैं। भईया कृष्ण जब चार्णु मृष्टिकों साथ में जुद्ध कर रहे थे। कृष्ण थे बड़े खुस थे। लग रहा था जैसे चार्णु मृष्टिकों साथ में जुद्ध करते हैं। वो तो बड़े प्रसन्न थे। वो तो बड़ी भक्ति दीखी रहे हैं। लेकिन जब दूद उतल रहा था। मैया जसदा ने कृष्ण को अपना गोध से उतार करके जब रख्या करने के लिए कि कृष्ण रो रहे थे। अगर बोलो के मैया जसदा में भक्ति नहीं यह चार्णु मृष्टी कंस में बड़े भक्ति। बहले नहीं। यहां कहते हैं अभ्याप्ति और अतिव्याप्ति यहां पर उतल जाएगा तो मलाई नहीं होगा मखन नहीं बलगा तो मरे लाला क्या खाएगा। लेकिन जो चार्णु मृष्टी का भक्ति वह क्या है। भावना क्या। क्रिष्ण को मारना चाहते हैं। इसलिए भक्ति नहीं। इसलिए क्रिष्णानुसिलनम, क्या करनी चाहिए, क्रिष्ण के अनुसिलन करनी चाहिए, क्रिष्ण जिसमें प्रसन्न को काम को हमें करनी चाहिए, लेकिन यह जो क्रिष्णानुसिलनम नहीं, क्रिष्णानुसिलनम, क्रिष्णा मतलब स्रिमति राधारानी, क्या जो क्रिष् विष्टन का ही हमें भक्ति करना पड़ेगा तभी क्या होगा करते तभी यह उत्तों भक्ति होगा इसलिए रुपोगर स्वामी ने अध्भूत रूप में उनने ग्रंथ को रचना की इसलिए अभी हम लोग जहां पर आए हैं इसलिए मंदिर पहले साथ तल था लेकिन इसको अरंग जवर ने तोड़ दिया था इसलिए राजा मान सिंग ने यहां से उनने सारे बिग्रह को लेकर चले गए इसलिए हम लोग श्री गोविंद देब का चरने में आए इनसे प्रार्थना गर ठागुर जी आप आपका संत रुपोगर स्वामी तो बोले आपको देख करक है एपका कोए रुपोगर स्वां आपकेल्षन के लिग्रता झाल के विग्रतान मी घा डूंड इसलिए मिलम उसलिए जब हम लोगोगर संत वालत ब्यूरति जाए य। सब कोऑर से तरि Nord Tratari अच्चाय गरें ऑम सबको देख करोग हताण जार्थन चाल में इसलिए हुट र थेन्े सबंदो हमינה शवयत आर्थना अ版ल रंग गानी से जा मैं सबढू हो जा जाए आए लात टीक्ट अगा बिस समया हो जी में एकण 새 जाए ठीक्डीट इन्हेर से जावार यट मैं जहीं ने संबफा इन्हें जाए गवन्दृ को प्लांत है गोविन्दे पर जाते क्रीपा है, आमा दरयाज जाते बारी जेते ना होए, उत्वम प्रोग भल जावे आवार चोली आशे, निता इगाउर प्रेमानन दे, हरी, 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 वो, हाँ, थेखो, हमरे, जो परे जा लो, हम लोग गोविन्दे देखने लिए, हम लोग